ऑफिशियली ऑफिशियली आपको अपडेट दे रहा हूँ, जो ग्लोबल मार्केट है वो बियर मार्केट यहाँ पर बन चुका है, यानी कि बियर मार्केट ऑफिशियली अब दुनिया भर का शेयर बाजार इंटर कर चुका है। अब आप बोलेंगे कि बाजार तो पिछले दो तीन दिनों से यहाँ पर बढ़ रहा है, आज भी बाजार बढ़ा है, तो ये बाजार बियर मार्केट में कैसे चला गया? तो देखिए, बियर मार्केट का एक परिभाषा होता है। बियर मार्केट हम उसे कहते हैं जब बाजार अपने रिसेंट हाई से बीस परसेंट नीचे हो जाता है। और शुक्रवार के दिन या गुरुवार के दिन अमेरिका का बाजार पहली बार बियर मार्केट पे चला गया, जहां पर उसकी जो गिरावट थी वो बीस प्रतिशत से ज़्यादा देखने को मिली। अब आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे फैक्ट्स बताने वाला हूं बियर मार्केट से रिलेटेड कि आने वाले समय में आप समझ जाएंगे कि बारह से अट्ठारह महीने में यहाँ पर क्या होने वाला है। पांच बड़ी फैक्ट आपको बताऊंगा बियर मार्केट से जुड़ी हुई, जो बिल्कुल भी आपको मिस नहीं करना है अगर आप शेयर बाजार में यहाँ पर निवेश करते हैं तो। तो क्या है वो पांच बा-, पांच बातें और कौन सा शेयर आपको खरीदना है और कौन सा शेयर नहीं खरीदना है, सारी बड़ी बातें आज के वीडियो में। नमस्कार, मैं अंकित, शुरू करते हैं market maestro philosophy of long term investing. सबसे पहला चीज जो आपको पता होना चाहिए, जैसे ही बाजार बियर मार्केट में जाता है तो उसकी टेंडेंसी होती है कि पाँच परसेंट तक वो फटाक से रिकवर करता है बियर मार्केट को छूते साथ इतिहास में। तो आज आप देखेंगे कि बाजार जैसे ही यहाँ पर बियर मार्केट में गया है, अभी दो या तीन प्रतिशत से ज़्यादा यहाँ पर कवर हो चुका है। तो ये इतिहास हमें बता रहा है कि बाजार वैसा ही बिहेव कर रहा है जैसा वो पहले यहाँ पर हिस्ट्री में बिहेव किया था, और लगातार सेंसेक्स पिछले दो तीन दिनों से यहाँ पर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरा, आज तक के इतिहास में हमेशा बियर मार्केट में बॉन्ड और ऑयल हमेशा ऊपर के तरफ यहाँ पर रहे हैं, चाहे बॉन्ड मार्केट हो या फिर ऑयल हो, ऑयल के दाम हो, वो हमेशा ऊपर के तरफ रहे हैं और उसके बाद ही यहाँ पर बियर मार्केट आता है। तो एक बार फिर से जो, अ, बॉन्ड है वो ऊपर के तरफ जा रहे हैं और जो क्रूड ऑयल है वो भी ऊपर के तरफ जा रहा है, जिसके वजह से हमें ऐसा लग रहा है क्लियर कट कि बियर मार्केट यहाँ पर एक्सटेंड भी यहाँ पर हो सकता है। अब पांच बड़ी फैक्ट यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ बियर मार्केट से जुड़ी हुई। आपने इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर लीजिए, अंकित वेल्थ मैनेजर आईडी है, और आजकल मैं ट्वीट भी कर रहा हूँ तो आप ट्विटर में भी फॉलो कर सकते हैं अंकित अंडरस्कोर इन्वेस्टिंग के साथ में। तो चलिए बियर मार्केट का सबसे पहला फैक्ट हम यहाँ पर बता देते हैं कि बियर मार्केट की यहाँ पर टेंडेंसी क्या होती है। तो देखिए, बियर मार्केट का जो एवरेज टाइम है हिस्टोरिकली वो है दस से बारह महीने, यानी कि बियर मार्केट दस से बारह महीने चलता है। अब ये बियर मार्केट में क्या होता है कि आप आज शेयर खरीदेंगे तो वो दस बारह महीने तक बिल्कुल उसी पोजीशन पे रहेगा जिस पोजीशन पे आप आज लिए हैं, या उससे नीचे की तरफ रहेगा। यानी कि पैसा बनाना आने वाले समय में बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। और आप सबने नोटिस किया होगा कि आपका पोर्टफोलियो बहुत तेज़ी के साथ नीचे आया होगा, मेरा भी पोर्टफोलियो बहुत तेज़ी के साथ नीचे आया है। लेकिन अगर आप ये चीज़ को जानेंगे कि हाँ दस बारह महीने की बात है, उसके बाद वापस ऊपर हो जाएगा, तो आप उसे और अच्छी तरीके से यहाँ पर हैंडल कर पाएंगे। Fact number two bear market से जुड़ी हुई कि बियर मार्केट में जनरली एवरेज इतिहास में बीस से तीस परसेंट की करेक्शन देखने को मिली है।
और अभी ही अमेरिका में लगभग 16-17 प्रतिशत की करेक्शन हो चुकी है। 20 पहले हो गई थी, अभी 3-5 परसेंट वो बढ़ेगा, यानी 16-17, यानी कि अब जो स्कोप है नीचे जाने का वो काफ़ी कम है, 5 से 10 प्रतिशत और है। अगर निफ्टी के टर्म्स में देखेंगे तो बहुत ज़्यादा बियर मार्केट आ भी जाता है तो 14,500 के आसपास ही यहाँ पर कहानी जो है वहाँ पर बन रही है। उसके बाद आपको स्टेबिलिटी देखने को यहाँ पर मिलेगी अगर बियर मार्केट एक्सटेंड होता है तो। चौथा फैक्ट बियर मार्केट से जुड़ा हुआ, बियर मार्केट सिर्फ और सिर्फ तब आया है आज तक इतिहास में जब इंटरेस्ट रेट हाइक किए गए हो। अब बहुत ही ज़रूरी बात है आपके लिए कि फेड की मीटिंग है जून में, और क्या जून में इंटरेस्ट रेट फिर से अगर हाइक होते हैं, अभी देखिए 50% जो पॉइंट फाइव बेसिस पॉइंट है, पॉइंट फाइव परसेंट का जो इंटरेस्ट रेट हाइक हुआ था उसे मार्केट डाइजेस्ट किया है, लेकिन 20% की गिरावट के साथ में। अब मार्केट रिकवर होते जा रहा है। अब फिर से जून में एक मीटिंग है फेड की जहां पर point five percent interest rate hike होगा, तो वहां पर भी आप 10% की गिरावट समझ सकते हैं कि होने वाली है। तो ये चौथा पॉइंट है जो आपको नोट डाउन करके रखने की ज़रूरत है। पांचवा और सबसे ज़रूरी फैक्ट आपके लिए आज के वीडियो में बियर मार्केट से जुड़ा हुआ कि आज तक इतिहास में जितने भी बियर मार्केट आए हैं, ध्यान से सुनिए, आज तक इतिहास में जितने भी बियर मार्केट आए हैं, हर बियर मार्केट के बाद में एक बहुत बड़ी तेज़ी देखने को मिली है। और जो तेज़ी आई है वो आई है 12 से 18 महीने के बाद में, यानी कि आज तक ऐसा हिस्टोरिकली हुआ ही नहीं कि बियर मार्केट के कारण मार्केट नीचे चला गया है और वहीं पर स्टेबल हुआ है, वो वापस से रिबाउंड किया है और उस रिबाउंड का जो समय है 12 से 18 महीने है। और 12 से 18 महीने के बाद मार्केट हमेशा बियर मार्केट के बाद में अपने प्रीवियस हाई को तोड़ते हुए एक नया हाई यहाँ पर बनाया है। तो ये एक बहुत बड़ा अपडेट है। अगर आप सब share market से जुड़े हुए हैं और शेयर बाजार में निवेश कर रहे हैं, अगर आप घबराए हुए हैं तो आप समझ जाइए कि आपके शेयर्स जो है नए हाई फिर से लगेंगे, सिर्फ कुछ समय की यहाँ पर बात है। अगर आपने शेयर बाजार में अभी तक इन्वेस्टमेंट चालू नहीं किया है, नीचे लिंक दिया हूँ, डिस्क्रिप्शन में जाइए, demat account खुला लीजिए, क्योंकि ये सबसे बेस्ट समय है शेयर बाजार में एंट्री लेने का। लगभग सारे शेयर्स आपको डिस्काउंट में मिल रहे हैं, सारे शेयर्स की वैल्यूएशंस यहाँ पर नीचे की तरफ है और बहुत अच्छा समय है। अगर आप यहाँ से सारे के सारे शेयर्स खरीदते हैं तो आने वाले आपको 18 महीने बाद में मेजॉरिटी ऑफ शेयर्स यहाँ पर डबल के आसपास होते हुए यहाँ पर दिखाई देंगे। तो बहुत ज़बरदस्त टाइम है। मैं थोड़ा सा अपोजिट बताता हूँ, जब बाकी लोग बोल रहे थे इन्वेस्टमेंट करने तो मैं आपको इन्वेस्टमेंट करने नहीं बोल रहा था। जब बाकी लोग आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करने बोल रहे हैं या सेल करने बोल रहे हैं आज के टाइम में पैनिक होके, तब मैं आपको यहाँ पर खरीदने बोल रहा हूँ, क्योंकि सारे के सारे शेयर्स बहुत ही अट्रैक्टिव वैल्यूएशंस पे मिल रहे हैं। और हमेशा याद रखिएगा, आज के वीडियो का महामंत्र, शेयर बाजार से वही पैसा बनाता है जो शेयर बाजार में अपोजिट काम करता है। जब सब बेचते हो तो वो खरीद रहा होता है और जब खरीद रहे होते हैं सब तो वो बेच रहा होता है, तभी आप यहाँ पर पैसा बना पाएंगे। अदरवाइज बाकी लोग के साथ क्या होता है, एक छोटी सी कहानी मैं आपको समझाता हूँ।
कि अगर आप सोचिए पूरे दुनिया में सबको हम एक एक हज़ार रुपये फ्री में दे देते हैं, सारे दुनिया में जितने भी लोग हैं सबको एक एक हज़ार हम फ्री में दे देते हैं, उससे क्या आउटपुट मिलेगा? नथिंग आउटपुट मिलेगा, कुछ नहीं, क्योंकि ना कुछ हुआ, क्योंकि वो तो सबके पास चले गए ना। तो शेयर बाजार में ना सब लोग यही सोचते हैं कि अगर ना उसका शेयर गिर रहा है, मेरा भी शेयर गिर रहा है, ठीक है, तो भाई उसका शेयर बढ़ेगा तो तुम्हारा भी शेयर बढ़ेगा, तो फिर ठीक कैसे है, वो भी कमा रहा है तुम भी कमा रहे हो। तो इसीलिए यही बेसिक सी चीज़ है जो आपको share market में समझना पड़ेगा। बहुत कम लोग होते हैं जो शेयर बाजार में पैसा बनाते हैं। क्यों? क्योंकि सब भीड़ के साथ चले जाते हैं। जब आप भीड़ के साथ जा रहे हैं तो सारी भीड़ ही पैसा बना रही है, तो वहां पर पैसा बना के आप क्या करेंगे? वहां पर आपको बचना है। और जब सारी भीड़ बेच रही है, नीचे की तरफ जा रही है, तब आपको ऊपर की तरफ जाना है। और यही काम वॉरेन बफेट बहुत ही परफेक्ट मैनर में यहाँ पर करते हैं और आजकल कुछ कुछ बिल गेट्स भी यहाँ पर उनसे सीख के करने लगे। तो आपके पास भी ये अपॉर्चुनिटी है, फ़ायदा उठाइए और बहुत ही ज़बरदस्त अट्रैक्टिव मौका है यहाँ से छः महीने तक बाजार में एक्यूमुलेशन करने का। अब थिंग्स टू डू, अब आपने बियर मार्केट के बारे में मैंने आपको बता दिया, अब बियर मार्केट में आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है वो बताता हूँ। सबसे पहले आपको पैनिक नहीं करना है बियर मार्केट में। बाजार में ऐसा नहीं है कि रोज ही बाजार गिरेगा, बाजार ऊपर के तरफ भी जाएगा। इनफैक्ट आज आप एफ आई आई का डाटा देखेंगे तो पॉजिटिव रहा है, तो कभी ना कभी बाजार ऊपर जाएगा, एक टर्म यहाँ पर नहीं होता है। दूसरा, पेशेंस बनाकर रखें, अपना धैर्य बनाकर रखें। ऐसा बहुत लगेगा आपको, चाहे कोई भी, देखिए जब बाजार ऊपर जाता है ना तो चाहे कोई भी शेयर बताए वो शेयर ऊपर चला जाता है, और जब बाजार नीचे जाता है ना तब भी कोई भी शेयर बताए आपको वो शेयर नीचे ही जाएगा। शेयर बाजार में कोई भी गॉडफादर नहीं होता। शेयर बाजार में सिर्फ आपको इतना सीखना है कि आपके पैसे कम से कम लॉस हो और जिसमें आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो बिजनेस सस्टेनेबल हो, ताकि वो आपके पैसे को कंपाउंड पे कंपाउंड कराए, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिले। सिर्फ इतना है यहाँ पर शेयर बाजार। अब देखिए तीसरा चीज़ है, इस समय आपको डिविडेंड वाले स्टॉक्स को रोक देना है। ये आप बड़े ध्यान से सुनिए। अब 99% एडवाइजर्स आपको बोलेंगे कि आपको डिविडेंड स्टॉक ले लेना है क्योंकि रिसेशन आने वाला है। नहीं, अभी अभी डिविडेंड स्टॉक को लेकर आप क्या करेंगे, पैसा फंसाने वाली बात है, बिल्कुल छोड़ दीजिए उनको। सारे डिविडेंड स्टॉक ऊपर चल रहे हैं। जब लेना था तब मैं बोल रहा था आपको लेना है 2020-21 में, जब सारे डिविडेंड स्टॉक पिट रहे थे। अभी कौन पिट रहा है? ग्रोथ स्टॉक। सारे के सारे ग्रोथ स्टॉक 30-40% नीचे है, उनको खरीदने की कोशिश करिए। मैं सारे ग्रोथ स्टॉक्स को खरीद रहा हूँ, सारे पेंट बिजनेस को खरीद रहा हूँ, जितना हो सके उतना खरीद रहा हूँ। एसेट मैनेजमेंट कंपनीज यहाँ पर खरीद रहा हूँ। ग्रोथ स्टॉक्स को खरीदिए और वैल्यू और डिविडेंड को आप यहाँ पर कुछ समय के लिए भूल जाइए, इनका समय गया। मैं फिर से बता रहा हूँ आपको, यहाँ पर मैक्सिमम लोग इसका उल्टा बताएंगे, फैसला आपका है, आप सोच समझ के यहाँ पर कीजिए। ये सबसे अच्छा समय चल रहा है बाय करने का। एक बेसिक एग्जाम्पल भी आपको दे देता हूँ। अगर सौ रुपये का शेयर आपको पचास रुपये में मिल रहा है और वो सौ रुपये का शेयर अगर दो सौ जा रहा है, तो अगर आप उसे सौ रुपये में लेंगे तो आपके पैसे दो गुना होंगे जब वो दो सौ जाएगा। लेकिन अगर आप सौ के जगह आज की डेट में बियर मार्केट में उसे पचास रुपये में ले लेते हैं और वो दो सौ जाता है बुल मार्केट में, तो आपके पैसे चार गुने हो जाएंगे।
यही खेल है शेयर बाजार का कि आपको अपने पैसे को दो गुना कराना है कि आपके अपने पैसे को चार गुना कराना है। कई जीनियस लोग आपको बोलेंगे 200 में भी ले लेने, और अगर आप 200 में लेंगे तो वहाँ पर आप फंस जाएंगे। तो ये भी आपको अवॉइड करना है, जो बहुत सारे लोग ने कोविड के समय में यहाँ पर कर दिया। सारे शेयर्स को पाँच साल बाद के यहाँ पर अर्निंग डिस्काउंट जब हो रही थी वहाँ के प्राइस पे ले लिया, और फिर वहाँ से अब यहाँ पर सिर्फ एक ही तरफ है, वो है नीचे की तरफ। अब उन्हें एवरेज ही यहाँ पर करना पड़ रहा है। हालांकि उसके ऊपर एक नया वीडियो आकर मैं बताऊंगा कि कैसे आप यहाँ पर बता, इससे बच सकते हैं। अब अगले कड़ी में market Maestroo में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि बियर मार्केट का अंत कैसे होता है और कैसे एक बुल की शुरुआत होती है। अगर आपके पास इस सवाल का जवाब है तो आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि बियर मार्केट का अंत कैसे होता है, वो कैसे पता करें। अगर आप सही जवाब देते हैं तो आप में से लकी विनर को लकी प्राइजेस देखने को मिलेंगे और बहुत सारे अमेजॉन के वाउचर्स भी हम यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। इसका आंसर मेरे ट्विटर अकाउंट पे छुपा हुआ है, आप चाहे तो जाकर देख सकते हैं और यहाँ पर आकर कमेंट कर सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अगले वीडियो में मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि बुल मार्केट, बियर मार्केट का अंत कैसे होता है और बियर के बुल की शुरुआत यहाँ पर कैसे होती है। तो उसके लिए बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा अगले वीडियो के साथ में। अच्छी इन्वेस्टिंग करें, ज़बरदस्त तरीके से खरीदारी करें। ये मौका बहुत ही ज़बरदस्त है डायरेक्ट शेयर को यहाँ पर बाय करने का।